तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए ब्लॉग में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको भारतीय टीम के वर्तमान कप्तान और हिटमैन के नाम से मशहूर रोहित शर्मा का घर दिखाने वाला हूं। दोस्तों रोहित शर्मा जिस घर में अपने पूरे परिवार के साथ रहते हैं वो मुंबई का सबसे पॉश एरिया माना जाता है और उस घर की कीमत देख के, कीमत सुन के आप चौंक जाएंगे। तो प्लीज आप दोस्तों ये वीडियो पूरा देखिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों फटाफट शुरू करते हैं।
तो फाइनली दोस्तों मैं अभी रोहित शर्मा के घर के आगे खड़ा हूं और अभी आप सामने आप जो आलीशान टावर नुमा जो ये इमारत देख रहे हैं ना, इसी बिल्डिंग में जो है रोहित शर्मा अपने पूरे परिवार के साथ रहते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको जो है लोकेशन बता देता हूं कि रोहित शर्मा जिस बिल्डिंग में रहते हैं मुंबई में कहां पे स्थित है। तो दोस्तों ये मुंबई के जो है वो वर्ली एरिया में स्थित है। वर्ली एरिया एक ऐसा एरिया जहाँ पे दोस्तों ज़्यादातर आप देखेंगे सेलिब्रिटी तो कम, बिजनेसमैन जो है ज़्यादातर रहते हैं। अब दोस्तों मैं आपको इस बिल्डिंग के बारे में बता देता हूं। तो ये जो टावर नुमा बिल्डिंग है ना दोस्तों, इस बिल्डिंग का नाम है आहूजा टावर। आहूजा टावर में अगर टोटल आप यहाँ पे अगर आप इसकी बात करेंगे कि कितना मंजिला है, तो ये दोस्तों टोटल जो है तिरपन मंजिला इमारत है। और इस आहूजा टावर को कई सारे पुरस्कार अवार्ड भी मिल चुके हैं। और दोस्तों ये जो है ना वर्ली का सबसे जो है गगनचुंबी इमारतों में से एक है। और यहाँ से इस बिल्डिंग से दोस्तों बांद्रा वर्ली सी लिंक जो है सिर्फ दो सौ दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। अब दोस्तों मैं आपको जो है यहाँ पर सबसे पहले ये बता देता हूँ, ये देखिए सामने गेट है, दो गेट है, एक एंट्री गेट एग्जिट गेट। जूम करके दिखा देता हूँ। सामने देखेंगे घर के आगे एक घड़ी है और घड़ी पे जो है वहाँ पे आहूजा टावर लिखा हुआ है। अब दोस्तों रोहित शर्मा जो है कहाँ पे इस बिल्डिंग में जो कौन से फ्लोर पे रहते हैं ये आप जान लीजिए।
दोस्तों रोहित शर्मा आहूजा टावर के उनतीसवें फ्लोर पे अपने पूरे परिवार के साथ जो है फोर बी एच के के अपार्टमेंट में रहते हैं। इनका ये घर जो है छः हज़ार वर्ग फुट क्षेत्र में फैला हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पर आप Instagram पे अगर पोस्ट डालेंगे तो रोहित शर्मा और उनकी वाइफ का जो पोस्ट देखते होंगे तो आपको जो है बालकनी का जो सी फिशिंग एरिया जो है नज़र आता होगा। तो सब जो है यहाँ पे इसी बिल्डिंग से लिया गया फोटो है। और मैं आपको दोस्तों ये भी बता दूं, रोहित शर्मा के घर के आसपास में जो है बहुत सारे सेलिब्रिटी लोग रहते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देखेंगे ओमकार 1973 वाला जो बिल्डिंग है ना, उसमें विराट कोहली, युवराज सिंह रहते हैं। और फिर इसी वर्ली एरिया में जो है रितेश देशमुख भी रहते हैं।
दोस्तों रोहित शर्मा ने ये घर 2015 में 30 करोड़ रुपए में खरीदा था। और मैं आपको बता दूं आज के टाइम में इनके घर का जो प्राइस है ना दोस्तों वो 50 करोड़ से भी ज़्यादा है। इनके घर के बालकनी से अरब सागर और मुंबई का खूबसूरत आकाश जो है वो नजर आता है। दोस्तों रोहित शर्मा के शानदार अपार्टमेंट में एक बड़ा सा living room, kitchen, master bedroom तथा तीन स्टैंडर्ड आकार के बेडरूम हैं। इन बेडरूम की खासियत यह है कि ये इतने बड़े आकार के हैं कि ज़रूरत पड़ने पर उन्हें फैमिली रूम या गेस्ट रूम के जैसा इस्तेमाल किया जा सकता है। अपार्टमेंट में एक स्टडी रूम भी है जिसका इस्तेमाल लाइब्रेरी रूम के रूप में किया जाता है। दोस्तों रोहित शर्मा की बालकनी घर में उनकी पसंदीदा जगह लगती है।
क्योंकि रोहित शर्मा का इंस्टाग्राम उनकी आलीशान बालकनी में ली गई तस्वीरों और वीडियो से भरा हुआ है। दोस्तों, घर की बालकनी लकड़ी से बनी हुई है और लकड़ी के फर्नीचर से सजी भी है। रोहित शर्मा के घर का बालकनी इतना बड़ा है कि रोहित और रितिका को अक्सर बालकनी में वर्कआउट करते या अपनी बेटी समायरा के साथ खेलते हुए नीचे जो है वो लोग देखते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।